हेलो आपका स्वागत है हमारे चैनल बैसाली केमपस में दोस्तो आज हम बात करेंगे रेलवे एलपी सीविटी टू का रिजल्ट आने वाली है बहुत जल्द इसी मंत में आ जाएगी तो इसमें हम बात करेंगे कटप के लिए क्योंकि बहुत से इंक्वाइडी आ रही है इसमें भी कटप आ रही है नॉमलाइजेशन की बात हो रही है कि उसमें नॉमलाइजेशन होगा कि नहीं तो पुरा डेटल से हम इस वीडियो में बात करेंगे तो आप सुरू से लाश्ट तक बने रहे हैं अगर आप से रूकेस्ट है कि अगर आप मेरे चाइनल पर पहली पैसा या कुछ नहीं मिलता है लेकिन एक आपको लाइक से मैं मोटिवेट होके आपको पड़ेट करते रहता हूं कोई भी एक्जाम हो रेल्वी हो नोटिपिकेशन हो सभी के लिए आपको अपडेट करते रहा हूं तो आप लाइक करना मत भूलिया कोमेंट जादे-जादे करिए तो चलिए हम आप बात करते हैं सबसे बारे आपका रिजल्ट की तो रिजल्ट आपका इस मन्त में ही आ जाएगी बहुत जल्द आए जाएगी अभी लिगिन कोई नोट आपसेल नोटिपिकेशन नहीं आई है लेकिन मीडिया वीपोर्ट चाहिए जो भी सोशल मीडि के लिए same syllabus चाहिए तो देखे normalization होगा है तो देखे same syllabus की बात है तो आपकी trade में compare करके normalization होगा जिसका mechanical है तो mechanical के मान के चलिए या 10 shift हुआ होगा या 9 shift हुआ होगा तो 9 shift में ही करके normalization किया जागा तो normalization confirm है तो आपके लिए सबसे खुसकाबरी उस student के लिए है जिनका shift 10 shift हुआ है total एक cancel लेके तो दसो shift में अगर जो paper हुआ होगा उनको जादे maximum number increase होगी part B में देख लिजेगा अगर जिनके मान के चलिए 4 shift या 5 shift में exam हुआ होगा तो उसमें उसने number increase नहीं करेंगे जितने इसमें 10 shift में number increase करेंगे तो यहां पर part B आपका clear हो गया कि normalization होगा और number कितने कितने increase करेंगे अगर जादे details से देखना है तो आप comment करके बताए या इस पर मैं video बना के upload करें तो उसको भी जाके देख सकते हैं अब चलिए पार एक की बात करें कि कितनी cut up रह सकती है तो सबसे पहले हम लेते हैं टेकनेशियन का तो देखें इसमें कोई नहीं है इसे सिर्फ final result यहां merit बनने वाली है तो इसकी cut up हाई जा सकती है इसमें minimum है जो zone की cut up कम जाती है उसकी 45 है या कोई zone की जैसे इलहाबाद हो गया उसका पटना हो गया तो इसमें की हाई जा सकती है तो देखें यहां पर maximum minimum है और बात करें OBC ST की तो आप इसके अंसार से अपना अन्मान लागा लिजिए कि आप सेफ है या नहीं यह है आपका रॉमार्क्स नॉम्लाइजेशन मार्क्स नहीं है रॉमार्क्स है इसके बाद रॉम 4-5 नंबर कम मार लिजिए ST से कम मार लिजिए 4-5 नंबर अगर आपके जितने के मतलब रेल्वे ने डिसाइड गिया था परसेंटेज कॉलिफाइंड मार्क्स उससे अगर पांच नंबर भी टेकनिसेन में जादे हैं अगर मान के जलिए जिसके OBC है 30-35 डिसाइड किया था तो आपके 40 नंबर है रो माक्स तो आप सेफ है क्योंकि नॉम्मलाइजेशन में नंबर बरहेगी क्योंकि देख सकते हैं कि पेपर का लेवल बहुत इनकी ऑप या डाउन था क्योंकि 10 सिप्ट में एक जाम हुआ है टोटल कैंसिल लेने के बाद तो आपका पेपर आप या लेटर बहुत लेवल होई तो उसमें नॉम्मलाइजेशन में नंबर इनकीरिश होंगे आप यह भी देख सकते हैं कि रेलवे ग्रूप डिया आरपी अप हुआ है इसा या कॉस्टेबल उसमें नॉम्मलाइजेशन में मैक्समुम नंबर 30-35 नंबर इनकीरिश हुए है मैक् बुलाना है अभी तो इनके यहां मिनमम कटप जो क्वालिफाइड रेलिवे ने डिसाइड किया था क्वालिफाइड जितने भी परसेंटेज उतने ही कुछ जोन की और कुछ जोन में थोरी मुरी हाई जा सकती है तो मिनमम मैंने 40-47 रखा हूं मैक्समां तो इतने के बीच में अगर हैं अब भी CSD की बात करें तो अपने परसेंटेज जितने डिसाइड की है मिनमम वह से अगर उपर है या उसके बराबर भी है तो आप लोग से जरूर है क्योंकि साइकों के लिए आठ गुना लरके बहुत होती है आठ गुना तो समझ सकते हैं जितने फर्म अपलाई सकते हैं तो इनके आठ गुना इनके बाद इनके 70% ये CBT2 और 30% नमबर आपका साइकों से एड़ करके फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी तो यहां से आप लोग देख सकते हैं अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट करना मत बुलिए अब बात करते हैं लोग PCM की तो देखे PCM की कटफ हाई जाएगी क्योंकि नमबर आप सीट सबसे बड़ी वेकेंसी कम थी और लर्के नमबर आप जादे मैक्समम थी सबसे जादे मैक्समम हर जोन में तो देख लिए यहां मिनमम कटफ रहेगी रॉमार्स बता रहा हूं 60 नमबर है और मैक्समम 75 75 उ कोई प्रिक्जाम हो उसमें कटफ हाई रहती है तो वहां पर मैं बता दो और इधर की है गुरकपूर हो गई साउथ में यहां इधर पटना मजबपरपूर जहां पर सीट कम है यहां पर लड़के अपला ही कम किये थे वहां पर कटफ कम रहने की संभावना है तो आप लेगे देख सकते हैं फाइनल मेरिश लिस्ट पीसीम की तो आइस में नमबर है इस में डिप्लोमा वाले भी इंट कोई बुपरूबूट है तो आप लोग कमेंट चा nhद जरूर बोले आप चालियल को